दाओ दिबराहिम जब मुंबई छोड़ कर दुबई में शिफ्ट हो गया और दुबई से फिर पाकिस्तान चला गया तो ऐसी कंडिशन में उसकी फैमली के जो लोग भारत में रह रहे थे उनमें उसकी छोटी बहन हसीना का नाम सबसे ज्यादा चर्चा में रहा क्योंकि जिस काम कर लिया करता था उसे ही दाओद ने अपना बहन होई बनाया उसकी बहन हसीना बिलकुल घरीलू थी लेकिन उसकी जिन्दकी में कुछ ऐसे सरकमस्टेंसिस बने कि वो जितनी खतरनाक बन गई उतनी ही पत्थर दिल बे हो गई तो चलिए आज की वीडियो में जानते हैं दाओद की बहन हसीना का हसीना पारकर से मुंबई अंडर वर्ल्ड की आपा बनने का सफर दाओद मुंबई का भाई बना तो उसकी बहन हसीना मुंबई की आपा बने तो भहिया इस डिजिटल जर्नी में पूरे समय हवारे साथ साथ में रहे दाओद इब्राहिम मुंबई क दाउद की चार बहने साइधा, फैजाना, मुम्ताज और हसीना थिया। और उनके परिवार का, उनकी जरुवतों का बराबर ध्यान रखता था। विक सामान ने पती पतनी की तरहें, जिन्दगी के मजे लूट रहे थे। समय अपनी कती से बीत रहा था। देखते देखते, हसीना और स्माइल चार बच्चों के माता-पिता बन गए, जिन में दो बेटे और दो बेटियां थी। तो भाईया अगर आपके दिमाग में यह सवाल कुल बुला रहा है कि आखिर एक चार बच्चों की अम्मी मुंबई के आपा कैसे बन गई? तो इस सवाल का जवाब जानने से पहले हम आप से एक सवाल पूछते हैं। क्या आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है? नोटिफिकेशन बैल को आउन कर दिया है? क्या कहा? आपका जवाब है हाँ, तब तो बहुत बढ़िया है। तो चलिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं। मेरा मतलब है अब आगे की बात जानने से पहले कहानी में पीछे चलना ज़रूरी है। चलिए फ्लेश बैक में शिरुवात करते हैं The Rising of Dawn के समय से। पठान गैंग के लोगों को चुन-चुन कर टपकाने के बाद दाओद इबराहिम ने अंडर वर्ल्ड की कुरसी को कुछ इस तरीकी से लपका कि आज भी वो उसी कुरसी के पास है। लेकिन उस समय जो भी उसे इस कुरसी के तरफ आता हुआ नजर आता वो उसे अपने रास्ते से हटाने में जरा भी संकोच नहीं करता। इफ, बट, लेकिन अंडर वर्ल्ड में उसका रास्ता इतना भी आसान नहीं था। नब्बे के दशक की शिरुवात में बियारे गैंग मुंबई में काफी फेमस हो रही थी। इस गैंग के तीन मुख्य लीडर थे बाबू रेशिम, रामू नाइक और अरुन गवली। इस गैंग को खत्म करना दाओद इब्राहिम के लिए चिनोती बन गया। दाओद इब्राहिम ने एके करके बियारे गैंग के लोगों को टपकाना शिरू कर दिया। इससे बियारे और भी ज्यादा खोखार और हमलावर हो गया। दाओद इब्राहिम अपनी चाल में काम्याब होता चला गया। उसने आगे चलकर बाबु रेशम और रामु नायक दोनों को मरवा दिया। अब बचा अरुन गवली। लेकिन लोग उसे यूही डैडी नहीं कहते थे। वो अपने उन दोनों साथियों से ज्यादा शातिर और खतरनाक था। हालांकि जब दाओध प्राहिम ने अरुन गवली के भाई का गेम बजा दिया। इसके बाद अरुन गवली बदले की आग में जलनी लगा। 26 जुलाई साल 1991 को उसने हसीना पारकर के हसते खेलते जीवन में आग लगाई। मेरा मतलब है उसने दाओध के बहनोई इसमाईल का शिकार कर डाला। अब तक अंडर वर्ड में दुश्मने सिर्फ दुश्मन के साथ निभाई जा रही थी। ये पहला मौका था जब बदला लेने के लिए अरुन गवली ने अपने दुश्मन के एक रिष्टिदार को उपर भेजा। हालांकि इसका बदला टी कंपनी ने बड़ी ही जल्दी ले लिया। इसमाईल का एक हत्यारा जेजे हॉस्पिटल में मौझूद था। 12 सितंबर 1992 को टी कंपनी ने उसे अस्पताल में ही मरवा दिया। और इस हत्याकान में Automatic AK-47 का इस्तिमाल किया गया। इसमें एक पुलीस इंस्पेक्टर के साथ साथ दो कॉंस्टेबल भी मारे गए। जिस तरीके के इस घटना को अंजाम दिया गया, उसके बाद हसीना की जिंदगी बदल गई। वो तो अपने पते की मौट से दुखी थी, लेकिन उसके पास लोग अपना दुखणा लेकर आने लगे। क्योंकि लोग जान गए कि दाव दिब्राहिम के बहन होने के नाते, इसका पावर भी जबरदस्त है। हसीना पारकर को भी लगा कि उसके पास जो पावर है, अब उसे इसका इस्तिमाल करना चाहिए। वो बड़ी बड़ी सेटलमेंट बड़ी आसानी से करने लगे। देखते ही देखते, लोगों में उसका नाम भी चलने लगा। ये बात जब दावद इबराहिम को पता चली, तो उसने अबजेक्शन किया, लेकिन बहन ने भाई की अबजेक्शन को ओवर रूल्ड कर दिया। कोई और होता तो दावद इबराहिम उसे टपका दीता, लेकिन वो उसकी अपनी सगी बेहन थी, इसलिए वो कुछ नहीं कर पाई। हसीना आपा इतनी शातिर हो गई कि पुलीस अपने सारे पैतरे आजमा कर भी उसकी लोकेशन को ट्रेस नहीं कर पाई। और ना ही उसे पकड़ पा रही थी। वैसे ये हसीना पारकर का अपना खौफ और दिमाग था या फिर उसके पीछे दाओ दिपराहिम का नाम था। इस सवाल का जवाब आप हमें कॉमेंट बॉक्स में लिख कर दीजिए। आगे चलकर उसने गोल्डन अपाटमेंट में अपने मन पसंद की घर का ताला तोड़ा और उस पर कबजा कर लिया। यहां से आपा अपना दर्बार चलाया करती थी। असीना आपा ने उड़ता हुआ तीर लिया। उसने बिल्डर किशनन मिलान शुकला और ब्रोकर चंदरे शाह को साथ लिया। वड़ाला के एक स्लम री डिवेलपमेंट का एक प्रोजेक्ट शुरू करने का फैसला लिया। इसके लिए एक करोड रुपियों के आवश्यक्ता थी। इस पैसों का बंदुबस्त करने का जिम्मा प्रॉपर्टी ब्रोकर विनोध अलवने को दिया गया। विनोध ने बिल्डर जैयश शाह को अपनी बातों में लिया और उसे एक करोड रुपे निकलवा लिये। लेकिन किसी कारण से यह प्रोजेक्ट शुरू नहीं हो पाया। इसके बाद जैयश शाह ने अपने पैसे विनोध से वापस मांगे। और विनोध ने हसीना से पैसे वापस मांगे। पैसे तो वापस हो गए लेकिन केवल सत्तर लाख रुपे ही थी। और ये कहा गया कि हसीना अपा ने अपने प्रडक्शन के तीच लाख रुपे काट लिये। ये एक तरह की अभैत वसूली थी जिसे फिरोती में गह सकते हैं। पहले तो उन लोगों ने पैसे मांगनी के लिए हसीना के हाथ पाउं जोडे। लेकिन जब बात नहीं बनी तो वो क्राइम ब्रांच के पास पहुँचे। लेकिन फिर दर्ज नहीं हुई। इसके बाद ये दोनों ACP याने की Anti-Corruption Bureau के पास गए। तब क्राइम ब्रांच की अफसर अनील महावले और राजेंदर निगम के विरुद्ध ये आरोप लगाया कि FIR करने के लिए इन्होंने 10 लाख रुपए की रिश्वत मांगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इन पुलीस अफसर पर तो कोई कारेवाई हो गई। लेकिन हसीना आपा के खिलाफ फिर भी कोई कारेवाई नहीं हुई। 21 अप्रैल साल 2007 को यह मामला Anti, Extortion Sale के पास पहुँचा। तब जाकर फिर दर्ज हुई और जब पुलीस टीम गिरफतारे के लिए निकली तो उससे पहले यह सूचना हसीना के पास पहुँच गई। और वो वहाँ से गायब हो गई। लेकिन अदालत ने हसीना को पेश होने का आदेश दिया। इसके बाद उसने गोल्डन अपार्टमेंट में कबजा करके अपना धंदा जमाया और लोगों को सरकारी अथार्टी की कारवाई से बचने के लिए भी पैसे लेने लगे। अपने पूरे करियर के दौरान हसीना के वल एक बार अदालत में पेश हुई। हसीना बॉलिवुड में भी अपना सिक्का जमाना चाहती थी और वो फिल्मों के फॉरेन राइट्स में अपना तखल बनाने की कुशिश करती थी। साथ 2005 में हसीना ने अपने एक बेटे की शादी बिसनिसमेन से करा दी। साथ 2006 में हसीना का बड़ा बेटा दानिश एक रोड एक्सिडेंट का शिकार हो गया। दानिश अपनी मा के धंदे में उनकी मदद करता था। इसके बाद हसीना का पूरा काम सलीम पटिल देखा करता था। ये पहले इसमाइल का ड्राइवर था और अब हसीना का खास आतनी। 6 जुलाई 2014 को हसीना पारकर की हार्ट अटेक से मौध हो गया। आपको बता दे कि बॉलिवुड में हसीना पारकर की जिन्दगी पर एक फिल्म बनी जिसमें अबिनित्री शिद्धा कपूर ने हसीना पारकर का रूल प्ले किया। बताया जाता है कि हसीना पारकर अपने पीछे 5000 करोड से ज्यादा की संपते छोड़ कर गई है। तो ये था आज का वीडियो कैसा लगा चैनल को सब्सक्राइब जरू करें धन्यवाद।